नमस्कार दोस्तों, arupTalk blogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं arup, आपका दोस्त, लेके हाजिर हूं आपके पास एक नए वीडियो के साथ। आज इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि Child Page क्या होता है, पेरेंट पेज क्या होता है, Child Page यानी सब पेजेस को हम क्यों क्रिएट करते हैं, क्यों हम सिर्फ पेज बना के ही कोई काम नहीं कर लेते, क्यों हमें Child Page या Sub Page बनाने की जरूरत पड़ती है, कैसे हम इसे बना सकते हैं, कैसे हम Child Page Sub Page को menu में ऐड कर सकते हैं, इन सारी चीजों को आज हम डीपली समझने वाले हैं। तो वीडियो दोस्तों काफी इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, इस वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारे चैनल पे आने वाले सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। सो Child Page यानी Sub Page क्या होता है? Sub Page या फिर Child Page दोनों ही एक नॉर्मल पेज की तरह ही होती है। जैसे हमारे वेबसाइट में पेजेस हैं, सेम उसी तरह से Sub Page और Child Page भी होता है, दोनों एक ही चीज है। लेकिन वो पेज किसी एक पर्टिकुलर पेज के साथ लिंक्ड रहता है और जिस पेज के साथ वो लिंक है उस पेज को कहते हैं पेरेंट पेज। चलिए इसको और अच्छे से समझते हैं। सपोज कीजिए कि आपका एक वेबसाइट है जहां पर आप कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। यहां पर आप तीन सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहला digital marketing, then content writing and then graphic design. आप ये तीन सर्विस प्रोवाइड करते हैं अपने यूजर्स को या फिर अपने क्लाइंट्स को। लेकिन अगर आपके क्लाइंट कोई भी अगर आपके वेबसाइट में आते हैं, अगर आपने ये तीनों सर्विसेज को सिर्फ एक सर्विस नाम का एक पेज बनाया और इन तीनों सर्विसेज को आप वहां पे अच्छे से एलेबोरेट कर दिए, लेकिन जब कोई क्लाइंट आपके वेबसाइट पे आएंगे, विजिट करेंगे, वो सर्विसेज वाले पेज में जाएंगे, अब उनको चाहिए डिजिटल मार्केटिंग के बारे में डिटेल, तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, उनके सर्विसेज पेज में आपने तीनों के बारे में डिटेल दिया हुआ, अब उनको सर्च करना पड़ेगा, उनको ढूंढना पड़ेगा कि डिजिटल मार्केटिंग का डिटेल किस जगह पे लिखा हुआ है। मतलब ये एक यूजर फ्रेंडली नहीं होगा। तो ये जो है ना यूजर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी चीज है नहीं। यूजर को चाहिए कि जैसे ही आपकी वेबसाइट में आए उन्हें जिस चीज से रिलेवेंटली उन्हें डिटेल्स चाहिए वो उनको फटाफट मिल जाए। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर कि Child Page क्रिएट करते हैं। तीन Child Page हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया, digital marketing, content writing and graphic design का। अब जब भी कोई भी यूजर आपके वेबसाइट में विजिट करेंगे, सपोज कीजिए उन्हें डिजिटल मार्केटिंग के बारे में डिटेल चाहिए, तो वो वेबसाइट में विजिट करेंगे, डायरेक्ट डिजिटल मार्केटिंग वाले पेज में जाएंगे और वहां से उसे सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। अगर कोई यूजर आता है जिन्हें कंटेंट राइटिंग के बारे में डिटेल चाहिए तो वो डायरेक्ट आपके वेबसाइट में जाएंगे, कंटेंट राइटिंग वाला पेज में जाएंगे और उनको उनके सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। तो यही है कॉन्सेप्ट Child Page बनाने का। तो इसीलिए हम लोग Child Page बनाते हैं ताकि यूजर्स को कोई भी प्रॉब्लम ना आए, वो बस हमारी वेबसाइट में आए और उन्हें जो भी सर्विसेज के बारे में डिटेल चाहिए सिंपली वन क्लिक में उन्हें सारे डिटेल्स मिल जाए। तो यहां पर हम समझ लिए कि Child Page एक्चुअल में क्या होता है और Child Page का क्या यूज है। अब Child Page कैसे बनाते हैं चलिए उसे देखते हैं। तो आप अपने डैशबोर्ड में सबसे पहले लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको सिंपली जैसे पेज क्रिएट करते हैं सेम उसी तरह से आपको पेज क्रिएट करना है। उसके लिए आपको पेजेस में जाना है, ऐड न्यू पे क्लिक करना है और यहां से आपको पेजेस क्रिएट करना है। चलिए हम यहाँ पे सबसे पहला पेज क्रिएट करते हैं, डिजिटल मार्केटिंग। जैसे हमने यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग दे दिया, उसके बाद फिर आपको राइट साइड में आना है।
और यहाँ पर आपको मिलेगी पेज एट्रीब्यूट। इस पेज एट्रीब्यूट में पेरेंट पेज जो है आपको पेरेंट पेज सेलेक्ट करना है। ये सर्विसेज वाला जो पेज होगा ये इस डिजिटल मार्केटिंग का पेरेंट पेज होगा। यहां पर अगर हम पेरेंट पेज नहीं सिलेक्ट करते हैं तो क्या प्रॉब्लम आएगी वो मैं आपको थोड़ी देर में दिखा दूंगा, तो आपको समझ में आ जाएगी कि यहां पर हमें सिलेक्ट करना क्यों जरूरी है। तो यहां पर आपको सिलेक्ट कर लेना है अपने पेरेंट पेज को, देन आपको पब्लिश करना है। पब्लिश करते ही डिजिटल मार्केटिंग नाम का एक पेज क्रिएट हो जाएगा। अब हम यहां से सेकंड पेज क्रिएट कर लेते हैं। वापस जाएंगे हम राइट साइड में, यहां से हम सर्विसेज वाले पेज को पेरेंट पेज सेलेक्ट कर लेंगे। देन हम यहां से पब्लिश पे क्लिक करेंगे। सेम इसी तरह से हम यहां से थर्ड पेज भी क्रिएट कर लेते हैं। इसमें भी हम राइट साइड में आएंगे और पेज एट्रीब्यूट से हम यहाँ से पेरेंट पेज जो है वो सर्विसेज वाले पेज को सेलेक्ट करेंगे। देन हम पब्लिश पे क्लिक करेंगे। सो, हमने यहाँ पर तीन Child Page क्रिएट किया और इन तीनों Child Page का जो पेरेंट पेज है वो है सर्विसेज वाले पेज। अब क्या करेंगे कि इन तीनों पेजेस को हम सर्विसेज वाले पेज के अंदर मेनू में ऐड करेंगे। तो उसके लिए हम चल जाएंगे अपीयरेंस में और यहां से जाएंगे हम मेनूज में। मेनूज में आने के बाद आपको देखिए लेफ्ट साइड में जो आपका सर्विसेज वाला पेज है उस सर्विसेज वाले पेज के नीचे आपको तीनों Child Page दिख रहा है। आपको क्या करना है, सिंपली इन तीनों Child Page को सिलेक्ट करना है, ऐड टू मेनू करना है। ऐड टू मेनू करते ही राइट साइड में आपका ये तीनों पेज आ जाएगा। अब इन्हें पकड़ के जस्ट आपको ऊपर लेके जाना है और ऊपर में सर्विसेज वाले पेज से थोड़ा सा राइट साइड में स्वाइप करके आपको छोड़ देना है। सेम उसी तरह से आप इन दोनों पेजेस को भी करेंगे, जिससे क्या होगा कि ये सर्विसेज वाले पेज में जो है आपका Sub Page बन जाएगा। अब यहाँ से थर्ड वन को हम पकड़ते हैं तो सर्विसेज वाले पेज के नीचे हमने तीनों पेजेस को डाल दिया जो है इसका Child Page. अब हम यहाँ से सेव करेंगे। सेव करने के बाद हम अपने वेबसाइट में आ जाते हैं। यहाँ पर हम रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने के बाद देखिए सर्विसेज वाला जो आपका यहाँ पर पेज है उस पर जैसे हम माउस का पॉइंटर लेके जाएंगे तो यहाँ पर देखिए तीनों आपका Child Page दिख रहा है। अब यहाँ से जिस भी Child Page पे हम क्लिक करेंगे उस Child Page पे क्लिक करने के बाद वो Child Page यहाँ से ओपन हो जाएगी। अब अगर यहाँ पर हम यूआरएल पे ध्यान दें तो यूआरएल देखिए आपका बना लोकल होस्ट स्लैश प्रोजेक्ट का name slash services slash graphic design. यहाँ पर सर्विसेज जो है वो ग्राफिक डिजाइन का पेरेंट पेज है। दैट्स वाई जब कभी भी हम एक Child Page क्रिएट करेंगे तो उस Child Page का यूआरएल में हमेशा उस पेरेंट पेज का नेम इंक्लूड होगा। अगर हम नॉर्मल सा कोई एक पेज क्रिएट कर देते हैं जहां पर हम कोई भी पेरेंट डिक्लेयर नहीं करते हैं तो वो एक नॉर्मल पेज होगी, उसका यूआरएल बनेगी लोकल होस्ट स्लैश आपके प्रोजेक्ट का नेम और स्लैश सिंपली उस पेज का जो भी नेम रहेगा वो स्लग रहेगा, वही आपका यूआरएल बनेगा। लेकिन जब कभी भी हम एक Child Page क्रिएट करेंगे तो हमेशा उस Child Page का यूआरएल में उस पेरेंट पेज का नेम इंक्लूड होगा। तो होपफुली ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही। तो बस दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो को नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में, तब बाय एंड टेक केयर।